हलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मैं चैनल हम गार्डिनिंग और आइडियाज आज बात करेंगे घर पे एक ऐसी सबजी ग्रो करने की जो की बहुत आसानी से पोट में ही ग्रो हो जाती है और हमें उसके सीड्स लेने भी बाहर नहीं जाना पड़ता है घर में ही एवेलेबिल रहते हैं जैसे मैंने देखिए ये पालक उगाई है कंटेनर में तो इस तरह से ही मैं आपको एक और पत्तेदार सबजी गाना बताऊंगी कि वो हम कंटेनर में कैसे उगा सकते हैं छोटे से इसमें जादा साइज भी नहीं है और आसानी से जल्दी तयार होने वाली सबजी को मैं बात कर रही हूँ मैथी पत्तेदार मैथी जिसे आप मैथी की भाजी भी बोलते हैं उसको उगाने के लिए मैं आज आपको बताऊंगी यूँ तो आप डायरेक्ट सीट डाल कर और मैथी की भाजी होगा सकते हैं लेकिन मैं आपको इस तरह की प्रोसेस बताऊंगी जिसे की लगने वाला समय आदा हो जाता है और लगवक तीन से पांच दिन में हमारी मैथी की भाजी ग्रो हो जाती है तो चलिए मैं आपको स्टार्ट करती हूँ कि इसमें क्या प्रोसेस आपको करनी है मैथी की भाजी ग्रो करते समय मेरे पास ये मैथी दाना है जो मैथी का सीट स्केलाता है इसको आप यूज करेंगे और इसको अम डायरेक्ट अधी मट्टी में यूज करते हैं तो भी हो गयाती है में थी भाजी लेकिन मैं आपको यही प्रोसेस बता रहे हूं जिससे आप जल्दी से जल्दी इसको ग्रो कर सकते हैं तो इसके लिए हम ऐसको आठ से दस घंटे के लिए हम इसको पानी में फिखो के रख देंगे मैं इसमें पानी डाल देती हूँ, आप चाहें तो रात भर इसको बिगो कर रखें, इसको आठ दस घंटे के लिए यूँ ही बिगोने रख देते हैं, आठ से दस घंटे मैथी के बीच पानी में गले हुए थे, आठ से दस घंटे के बाद, अब मैं इन बीजों को निकालूंगी और इनको एक टिशू, पेपर पर या कॉटन के कपड़े पर रखूंगी, इनका हम पानी निकाल लेते हैं, और इस तरह से इनको जर्मिनेशन के लि यह हमने इसको रख लिया है, चलिए मिलते हैं, आठ से दस घंटे के बाद, चलिए फरेंट, आठ से दस घंटे हो गये हैं, अब हम देखते हैं, हमने टिशू, पेपर में मैथी के सीड्स, गला के और उनको रखा था, तो 8 से 10 घंटे बाद उनका कशया अपडेट है, इन में स्प्राउटिंग होई है तो यही कारण है यह रीजन बताने वाली हूं में कि ऐसा करने से आपकी मैथी जो है बहुत जल्दी ग्रो होती है उसका जो नॉर्मल लगने वाला समय है उससे आधा समय इसमें लगता है तो चली अब मैं इसको मट्टी तैयार करके इसको मट करने वाली हूं हम यह बीज लेते हैं जो कि हमने अंकुरित कि इनको मैं डाल देती हूं इस तरह से मैं यह मैथी के दाने डाल दी है मिट्टी के लिए आप स्वैल मिक्स यूज कर सकते हैं नॉर्मल स्वैल में भी आप लगा सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है अब हम इसको कवर क्रते हैं मिट्टी से क्विक consumers क हम कवर करते हैं चैसे Г yap कवर करते हैं आफ है मैंती दाने बहुत जलतीफी ग्रोभ होंगे क्योंकियों कि इसमा ऐं अल्रेडी मिट्टी को अ चुके हैं तो चीब जादे माँ लगा गेंगी तो ग्रोव होने में तो यह मैने पूरी तर नहीं तो सारे जो सीट से बाहर निकलाएंगे ग्रोवने में उनको प्रॉब्लम होगी तो यह हमने इसमें डाल दी हैं सीट चलिए मिलते हैं कुछ दिनों के अपडेट के लिए आईए देखते हैं हमने जो मैथी वही थी उसका क्या अपडेट है तीन दिन के बाद देखी और इनमें चुटी-चुटी सी लीफ भी आ गई है तो कितने जल्दी से यह ग्रोव हुई है इसका कारण भी वही है कि हमने इसको पहले से विगा लिया था और इसको स्प्राउटिंग कर ली थी इसकी इसलिए इतने जल्दी से उगाई है तो यह बहुत अच्छा तरीका है मैथी ग्रोव करने का चलिए मिलते हैं अगले अपडेट के लिए फ्रेंट्स 15 से 20 दिन के बादा मैथी का रिजल्ट देखिए कितने हेल्दी प्लांट निकलने वाले हैं यह देखिए काफी अच्छी ग्रोथ हुई है